है गाइस मैं हूँ अदूल और आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ इंडस्ट्रीज में हम जो है यूपीएस का यूज क्यों करते हैं यह इंटर्व्य कुश्चन है क्योंकि यह जो इंवर्टर और यूपीएस है यह दोनों का ही काम है दीजी सप्लाई को एसी सप्लाई में कनवर्ट करना और आगे अप्लाइंस को देना लेकिन फिर भी हम लोग जो है इंवर्डर को ना चूज करके यूपीएस को ही क्यों चूज की हैं इस वीडियो के एंड होने तक आपको जो है इसके बारे में सभी डाउट्स जो है क्लियर ह हो जाएगे तो प्लीज वीडियो के साथ बने रहें और अगर आप मेरे इस चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले जो भी वीडियो से उसकी अपडेट आपके तक पहुंच जाए है जहां पर बहुत सारे इलेक्ट्रिकल इंजिनिय अप्लाइंस एक कंप्यूटर है और दोनों अप्लाइंस में हम लोग एक में यूपीएस लगा के रखें और दूसरे में जो है इनवर्टर लगा के रखें और किसी कारण एक ही टाइम में जो है पावर कट हो जाता है तो हमारा जो कंप्यूटर है जो अप्लाइंस हम लोग तो वो supply cut होने के बाद कितना time लगता है इसके ऊपर आपको ध्यान देना है अगर हम लोग inverter यूज करेंगे तो वो अगर एक 1 millisecond time लेता हो supply को cut करके फिर से return आने में तो यह जो UPS होता है यह 1 microsecond लेता है यानि कि 1 millisecond से भी बहुत कम होता है I hope कि आपको मेरे example समझ में आ गए होगे अब मैं आपको जो है इसके advantages और disadvantages के बारे में बताऊंगा तो और भी knowledge आपका सार्प हो जाएगा अब देखिए आप लोगों के घर में जो inverter का use होता है उसमें से आप लोग क्या-क्या appliance चलाते हैं आप लोग जो है lights, fan, fridge, washing machine यह सारा चीज तो operate होता है लेकिन UPS है इसका एक disadvantages से कि यह बड़े-बड़े appliance को handle नहीं कर पाता है तो हम लोग जो UPS का use सिप computers पर करते हैं अब industries में बहुत सारे ऐसे computers होते हैं जहां पर हम लोगों का data 24x7 update होते रहता है अब अगर हम लोग उस जगह में inverter का use करा होते हैं तो उस time में जो 1 millisecond जो time लेता है उस 1 millisecond का data है नहीं मिल पाता लेकिन हम लोग जो UPS का use कर रहे हैं industries में इससे क्या होता कि हम लोगों का जो भी data है वो 1 millisecond से कम time में जो है वो supply backup में आ जाती है इसके बजासे वो data हम लोगों को बहुत आसान तरीके से मिल जाता है या फिर यह जो UPS से इसका use जो है ATM में भी होता है सपोज माल लीजे आप पैसा निकालने के लिए गया है और अचानक अगर power cut हो जाए और पैसा अगर उहीं पर रोख जाए तो क्या होगा इसलिए जो है हम लोग UPS का use करते हैं sensitive appliance के ओपर तो guys मैं आसा करता हूँ कि मैंने आपको जो है समझा सका आखिर ये UPS का use जो है industries में क्यों करते हैं तो guys अगर आपको मेरे बताने का technique अच्छा लग रहा है तो please इस वीडियो को like कर दीजे और अपने दोस्तों तक ये वीडियो को share कर दीजे और चैनल पर नया है तो please चैनल को subscribe कर दीजे ताकि आने वाले जो भी electrical engineering related interesting videos हैने वो आपके तक बहुत आसान तरीके से पहुँच तो guys मिलते हैं next video में तब तक पुना ध्यान रखे